हमारी लड़ाई इन तिन काले कानूनों के साथ साथ सत्ता, बिकाव मीडिया, धेरो गलत जानकारियां और हाड पिगलाती स्तरधी से भी है यकीन मानना अगर आज मैं यहाँ पर नहीं आती तो मैं मेरे पापा को बार बार शरुंदा करती कि मैं तो जोटी बच्ची थी, अकेले सफर नहीं कर सकती थी, लेकिन आप तो खुद एक किसान हो, आप क्यों नहीं गए कि मद छेड किसान को, कि मद छेड किसान को लड़ना मुश्किल होगा, वरना ऐसा लिखेंगे इथियास, कि पढ़ना मुश्किल होगा यहाँ पर उपस्तित, सभी किसान योध्धाओं, मात्ताओं बेहनों को, मैं दिल की गहराईों से सलाम करती हूँ आज इस किसान महभारत को, एक महिने से अधिक वक्त बीच चुका है किसान इन सरहदों पर डटा हुआ है, यह सरहदे, गुरों की सरहदे है यह सरहदे, दादा छोटू राम की सरहदे है यह सरहदे, चौदरी चरण सिंह की सरहदे है यह सरहदे, ताउ देवी लाल की सरहदे है यह सरहदे, बाबा टिकेत की सरहदे है यह सरहदे, संसत को घेरे किसानों के वजूत की सरहदे है इन सरहदों में इतनी ताकत है कि आपकी इस छोटी बेटी को मद्ध प्रदेश से आहा न पड़ा देश के पूर प्रधान मंत्री अटल विहारी वाजपेह जी ने कहा था कि बाधाय आती है आए गीरे प्रले की घोर घटाएं पाउं के नीचे अंगारे सिर पर बरसे यदी ज्वालाएं निजहातों में हस्ते हस्ते आग जला कर चलना होगा यह अंदोलन कोई छोटा मोटा अंदोलन नहीं है यह कर जैसी बक्त का निर्मान हो रहा है विश बक्त आकर उखिसानों के बीज सड़कों पर ना रखा स्वाले वाले वक्त में उनकी ओलादे फूठेगी यह कि जाब उस अंदोलन के समर्खों में सड़कों पर बैठे थे या नगी बैठे थे हमारे इसकी सान अंदोलन ने पुरी दुनिया में एक निसाल कायम प्लिन है दुनिया से रान है इतना बड़ा मानों समूः सान्जिपूर तरीके से अनुशाशन ये साथ अंदोलन कर रहा है यहां तो चपे चपे पढ़ लंगर चल रहे है सड़कों पर लाइडररी खुली है बच्चे पढ़ रहे हैं गीद संगीद बज़राये हैं बुजुर्ग कुष्टी लड़ रहे हैं और इन सड़कों पर बुजुर्गों के बड़े-बड़े कच्छे विस्सू कराएं हैं मात्दाओं के चूले भी इन सड़कों पर पक्के हो रहे हैं होश में आजाए हुकुमात तेरे घर कच्चे हो रहे हैं यकीन मानना अगर आज मैं यहाँ पर नहीं आती तो मैं मेरे पापा को बार बार शरुंदा करती कि मैं तो जोटी बच्ची थी अकेले सफर नहीं कर सकती थी लेकिन आप तो खुदे किसान हो आप क्यों नहीं गए लेकिन मेरे पापा हमेशा जमीन से जुड़े मुद्दों के लिए आगे रहते हैं पापा कहां हुआ आप अच्छा हुआ कि आज आप मुझे हमन लेके आ गए और मेरे भविष्टी के सवालों से बच गए क्योंकि जब इस अंदोलन का इथियास लिखा जाएगा तो कहां जाएगा कि लहू में भीगे तमाम मुखसम गवाही देंगे कि तुम खड़े थे तुम खड़े थे वफा के रस्ते का हर मुसाफिर गवाही देगा कि तुम खड़े थे तुम खड़े थे शेहर का सूरज गवाही देगा कि जब अंधेरों की कोक से निकलने वाले ये सोचते थे कि कोई जुगनू बचा नहीं है तो तुम खड़े थे, तुम खड़े थे तुम्हारी आखों की ताख्चों में जलती रोशनी ने नई मन्जिल हमें दिखाई तुम्हारे भाई, तुम्हारे बेटे, तुम्हारी बेने, तुम्हारी माए तुम्हारी मिटी का जर्रा जर्रा गवाही देगा कि तुम खड़े थे, तुम खड़े थे हमारी धर्ती के जिस्म से जब हवस के मारे सियाहा जो हो की तरह चिम्टे हुए थे तो तुम खड़े थे तुम खड़े थे तुम्हारी हिम्मत तुम्हारी यज्मत और इस्तकामत तो वो हिमले है जिसकी चोटी तक पहुचना ना पहले बस में रहा किसी के नाने वाले दिनों में होगा सोाने वाली तमाम नसले गवाही देगी कि तुम खड़े थे, तुम खड़े थे, तुम खड़े थे हमारी लड़ाई इन तीन काले कानुनों के साथ साथ सत्ता, विकाव मीडिया, धेरो गलत जानकारियां और हाड पिगलाती सर्धी से भी है घर, परिवार, खेत, खलियान, पशुओं से दूर रहकर भी किसान इस मुश्किल घड़ी में यहाँ पर डटा हुआ है मैं देश की आवान से आवान करती हूँ कि आप अपने देश के किसानों को बदनाम न करे उनका साथ देश या दोनों के हक की लड़ाई है मिलकर सांजी लड़ाई लड़ें मैं आखरी बात सत्ता से कहना चाहूंगी कि मत छेड किसान को कि मत छेड किसान को लड़ना मुश्किल होगा वरना ऐसा लिखेंगे इथियास कि पढ़ना मुश्किल होगा कि पढ़ना मुश्किल होगा बोले सो निहास राम राम